नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं SujeetKumar IcredibleIasAcademy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ये वीडियो जो है मिसलेनियस वीडियो है, जो मिसलेनियस क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी से रिलेटेड ये वीडियो मैंने बनाया हूं और इसमें उसी क्वेश्चन का संग्रह किया हूं जिससे आयोग हर बार क्वेश्चन पूछता है। ये अलग बात है कि आप हर बार उसको कंफ्यूजन में या फिर गलत ही बना के चले आते हैं, लेकिन अब और इसके बाद से जो भी एग्जाम होगा आपका गलत नहीं होगा। पूरे बच्चों की तरह आपको बताएंगे और बेहतरीन तरीके से बताएंगे जिससे कि आपको मजा आ जाए। विश्व में सर्वाधिक बड़ा, विश्व में सर्वाधिक छोटा, विश्व में सर्वाधिक ऊँचा और विश्व में सर्वाधिक लंबा, इसी से रिलेटेड वीडियो है। हमेशा क्वेश्चन यहां से आता है। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा मेरा लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो का अपडेट जो है आपके मोबाइल पे डिस्प्ले होता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन पे, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप। तो ध्यान रखिएगा, ये तो जानते ही होंगे, एशिया महाद्वीप, जिसका क्षेत्रफल जो है 30%, विश्व का सब 30% क्षेत्रफल जो है वो कहां पे है? तो एशिया महादेश में है। दूसरा, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप, तो ये ऑस्ट्रेलिया, ये तो पता ही होगा, इसमें तो कोई कंफ्यूजन आपको होना ही नहीं चाहिए। नेक्स्ट आते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन पे, विश्व का सबसे बड़ा महासागर, इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, प्रशांत महासागर। क्लियर। नेक्स्ट है विश्व का सबसे छोटा महासागर, तो आर्कटिक महासागर है। विश्व का सबसे छोटा मतलब क्या है? आर्कटिक। अब देखिए यहां पे याद करने का आपको Trick बताते हैं, क्या कह रहा है, यहां तक तो समझ में आ गया, बड़ा महासागर प्रशांत महासागर, लेकिन सबसे छोटा महासागर मतलब क्या है? आर्कटिक। टिक मतलब टिकिया, ऐसे करके समझने की कोशिश कीजिए। एक जो है क्षेत्रीय भाषा टिकिया मतलब क्या है, जब बाल आप मुंडन करवाते हैं तो एक बचता क्या है? टीक, और टीक कहां होता है? तो सबसे ऊपर होता है, ठीक है ना, तो वो टीक यानी कि आर्कटिक महासागर। अब तो कभी नहीं भूलिएगा, सबसे छोटा जो होता है क्या होता है? टीक ही होता है जो सबसे ऊपर रखा रहता है, तो आर्कटिक महासागर। चलिए नेक्स्ट आते हैं, विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा होगा? मतलब क्या है? प्रशांत। ऐसी याद करें कि जिसमें कितना है गहरा का मतलब क्या होगा, जो जितना शांत होगा उसके अंदर उतना ही बड़ा गहरा ज्ञान होगा। जो पेड़ जितने फल से बड़े होंगे इसका मतलब है कि वो झुका होगा, ये तो जानते ही हैं। अब देखिए यहीं से Trick निकालते हैं कि सबसे गहरा महासागर, गहरा मतलब कौन होगा? जो शांत होगा, यानी कि प्रशांत महासागर। याद हो गया? अब कभी भूलिएगा, गलती से गलत होगा क्या, कंफ्यूजन होगा एग्जाम में? कभी नहीं होगा। इसी तरीके से बस कोई ना कोई Trick, कोई ना कोई क्लू को जोड़ के अपनी लाइफ में उस क्वेश्चन को सेट कर लीजिए, ताकि आयोग अगर पूछे तो किसी से गलत हो तो हो, आपसे गलत ना हो, क्योंकि रुकता रिजल्ट है एक एक नंबर से। कट ऑफ 97 है, 96 आ गया तो आपको बाहर का रास्ता देखना पड़ जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, विश्व का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो दक्षिणी चीन सागर। ध्यान रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा सागर तो दक्षिणी चीन सागर। अब सबसे बड़ा सागर पूछा तो जैसे ही सागर पूछेगा तो सबसे ज्यादा जनसंख्या कहां पे है? तो चाइना में। थोड़ा सा क्लू दिमाग लगाने का, चाइना में सबसे ज्यादा है, तो जब सबसे ज्यादा वहां है तो वहां सागर भी सबसे ज्यादा होगा, तो दक्षिणी चीन सागर हो गया। अब कंप्लीट हो गया याद लाइफ टाइम के लिए। नेक्स्ट जो है, विश्व की सबसे बड़ी खाई कौन सी है? खाई यानी कि मेक्सिको। मतलब क्या है खाई का मतलब क्या है? ध्यान रखिए, खाड़ी का मतलब क्या है? उसमें डालते जाओ डालते जाओ, मतलब क्या है? बहुत बड़ा खाई है, कभी भरता ही नहीं है, मतलब उसका मैक्सिमम है ही नहीं है। वो खाई इतना बड़ा है कि उसमें कितना भी आप डाल लीजिए उसका मैक्सिमम है ही नहीं है। तो इस तरीके से बस थोड़ा सा याद रखने का, तो कभी भूलिएगा नहीं कि सबसे बड़ी खाई जो है मैक्सिमम, मतलब क्या है? मेक्सिको की खाड़ी। क्लियर हो गया? कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में कीजिएगा, आप मैं वहां पे जरूर जवाब आपको दूंगा, जो कि ग्रीनलैंड में है। नेक्स्ट आते हैं, मेक्सिको ग्रीनलैंड में है, पता ही हो। नेक्स्ट आते हैं, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कहां है? तो क्या है द्वीप समूह, यानी क्या द्वीपों का क्या होगा? समूह होगा। मतलब क्या है, एक साथ में बहुत सारे द्वीपों का समूह होगा। तो कहां होगा? जहां पे इंडो होगा, मतलब क्या है, एक दूसरे से क्या होगा? बिछड़ाव होगा, मतलब क्या कटाव होगा, तो इंडो होगा, मतलब एक दूसरे से क्या होगा? इंड होगा, समाप्त हो जाएगा, तो इंडोनेशिया से होगा। मतलब क्या है द्वीप, मतलब क्या है, एक ही नेशन के हो। बस थोड़ा सा क्लू समझने के लिए, बस देखिए हर चीज का जो भी क्लू निकालते हैं, जो भी Trick निकालते हैं, उसका मीनिंग निकालने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि अगर उसका मीनिंग निकालिएगा तो फिर ये Trick बैठना समाप्त हो जाएगा, तब फिर कोई बहुत हार्ड आएगा। अभी जो मैं Trick दे रहा हूं आपको, एकदम बेसिक Trick दे रहा हूं जिसमें कहीं दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। एक बार बस उसको पकड़े तो लाइफ टाइम के लिए पकड़ के रखिएगा, कभी छूटेगा ही नहीं। तो मतलब क्या है, यहां पे देखिए विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह, द्वीपों का क्या है समूह है, तो कहां पे है सबसे ज्यादा द्वीप? तो इंडोनेशिया में है। क्लियर हो रहा है। नेक्स्ट आते हैं विश्व का सबसे लंबी नदी। लंबी नदी कौन है? तो नील नदी है। ऐसे भी आपको इसमें कोई Trick की जरूरत ही नहीं है, आपको याद ही होगा, छियासठ सौ पचास किलोमीटर है। नेक्स्ट जो है, हां एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं यहां पे कि विश्व की सबसे लंबी नदी कहां है? तो नील नदी है। जो सबसे लंबी नदी है वो नील नदी है। बस आप मुझे कमेंट करके बस बताइए कि नील नदी जो है कहां से निकलती है, तब जानूंगा कि हां आप वाकई में वीडियो देखते हैं। चाहे आप कहीं से भी लाइए, गूगल खोज के लाइए या फिर एटलस से ढूंढ के लाइए, लेकिन बस लाइए कि नील नदी कहां से निकलती है। नेक्स्ट आते हैं, विश्व की सबसे बड़ी अफवाह क्षेत्र वाली नदी कौन सी है? तो ये अमेजन नदी है। अफवाह मतलब क्या, जहां पे सबसे ज्यादा डिस्टर्बिंग होता है, तो अफवाह वाली क्षेत्र कौन सी है? जो सबसे क्या है? बड़ी अफवाह वाली, सबसे बड़ी अफवाह, तो ये अमेजन नदी होगी। अफवाह मतलब क्या होगा? जो किसी की परवाह ना करता हो, बस ध्यान रखने की है। तो अमेजन, अमेजन क्या है? किसी की परवाह करता है, बस अपने काम में मतलब रखता है। अमेजन इसे बस याद करने के लिए। अमेजन क्या है? अपने काम से काम मतलब रखता है। आपको जो बोलना है अमेजन को बोलो, अमेजन ऐसा नहीं काम करता, अमेजन वैसा नहीं करता, कोई मतलब नहीं है। वो बस अपनी किसी की परवाह ना करते हुए वही अफवाह में बहता हुआ आगे भागते हुए चला जाता। बस एक क्लू, ताकि कभी गलत ना हो जाए। तो अमेजन नदी होगा। नेक्स्ट आते हैं विश्व की सबसे बड़ी सहायक नदी, तो ये कौन सा होगा? तो मेडीरा। सहायक मतलब क्या है? एक दूसरे से सहायता करने वाला, ध्यान रखिएगा, सहायता करने वाला। तो मेडीरा। अब इसको याद करने का क्या क्लू है, यहां पे क्या क्लू ले सकते हैं? तो ये अमेजन की जो है सहायक नदियां, तो एमिडा, मेडीरा, मेडीरा को कैसे याद रखिएगा? मतलब क्या है? सहायक मतलब क्या है? जो अपना हो, तो इस तरीके से याद रखिएगा। मतलब क्या है? मीरा, मेडीरा, इस तरीके से थोड़ा सा याद रखिएगा। मिरिंडा टाइप से कुछ ऐसी जो सहायक हो, मतलब क्या हो? खाना पीना खा लेते हैं आप, खाना पीना खाने के बाद में क्या होता है, आपको लगता है यार बहुत ज्यादा आज खाना होगा क्योंकि खाना इतनी अच्छी थी, तो इसके लिए क्या करता है आप कोशिश करते हैं कि मिरिंडा ही सबसे बेहतरीन होता, लेमन वाला होता, मजा आ जाता। तो मेडीरा से याद रखिएगा, जो क्या है, खाने पीने के लिए क्या करता है, सहायता करता है, तो सहायक नदी है, विश्व की सबसे बड़ी सहायक, तो मंडी मतलब ऐसे याद रखिएगा, मिरिंडा से मेडीरा याद हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं विश्व की सबसे व्यस्तम व्यापारिक नदियां कौन सी है? मतलब क्या सबसे बेस्ट व्यापारिक नदियां, व्यापारिक नदियां मतलब तो समझ में हो रहा है जिस नदी के द्वारा बहुत सारा व्यापार वाणिज्य का कारोबार होता हो, तो सबसे ज्यादा कौन सा है? मतलब क्या है? राइन नदी। अब तो आपको पता चल जाएगा ना, राइन नदी। अब आप हमें कमेंट में जाके बताइए कि राइन नदी कहां है, ये आपको बताना होगा ताकि मुझे पता चले कि मैं पढ़ा रहा हूं तो आपको। अब देखिए इसको कैसे याद रखें, व्यस्तम, जब व्यस्तम होगा तो सब लाइन में लगेंगे क्योंकि एक साथ तो जा नहीं सकते, लाइन बाय लाइन करेंगे क्योंकि व्यस्तम मार्ग है, जहां पे रास्ता क्या है, कम लोग हैं, रास्ता बड़ा तो वहां पे आराम से आते जाते रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन रास्ता छोटा हो और पॉपुलेशन जहां पे ज्यादा हो तो वहां पे क्या होगा, सारे लोग लाइन में लगना पड़ जाएगा, वन बाय वन में जाना पड़ेगा। तो राइन नदी मतलब लाइन नदी, ऐसे भी क्लू बस याद कीजिए कि व्यस्तम होगा तो लाइन मतलब लाइन में जाना होगा, यानी कि राइन नदी। क्लियर? नेक्स्ट आते हैं विश्व की सबसे बड़ी नहर कौन सी होगी? विश्व की सबसे बड़ी, इसके लिए तो कोई Trick की जरूरत नहीं है, ये तो पता ही है। विश्व की सबसे बड़ी नहर जो होगी वो कौन सी होगी? स्वेज नहर। नहरों में एक ही है, स्वेज जो है सबसे बड़ा है। नेक्स्ट है विश्व के सबसे व्यस्तम नहर कौन सी है? तो कील नहर है। ध्यान रखिएगा, विश्व का सबसे व्यस्तम नहर जो है वो कौन सा है? कील है। अब देखिए दोनों को अच्छे तरीके से समझा देता हूं आपको, आप समझ लीजिए। विश्व की सबसे बड़ी नहर स्वेज नहर है और सबसे जो व्यस्त होगा वो कील नहर होगा। कील को कैसे, मतलब क्या, व्यस्त मतलब क्या है, बहुत मतलब क्या है, एक तरीके से आन जान करने का क्या रहेगा, बहुत सारा व्यस्तम है, मतलब एक मिनट भी रुका नहीं। तो अगर उसको रोकना होगा तो क्या करना होगा, कील लगाना होगा। जब तक वहां पे कील नहीं डालिएगा तब तक क्या होगा, वो जो रास्ता है वो एक तरीके से व्यस्तम होता ही रहेगा। कील लगाइए, उसको रोकिए, तो मतलब कील नदी, यानी कि सॉरी कील नहर। क्लियर हो गया ना? यानी कि विश्व की सबसे बड़ी नहर तो स्वेज नहर और सबसे व्यस्तम नहर तो वहां पे कील लगाइए, कील नहर, बस हो गया। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कहां है? तो माजुला भारत में। माजुली, माजुली कहां है? आप कमेंट कीजिएगा, असम में है, तो ध्यान रखिएगा असम में सबसे बड़ा नदी द्वीप, विश्व का सबसे बड़ा नदियों का द्वीप है। मतलब क्या है, नदियों का द्वीप सबसे बड़ा कौन है? तो माजुली में है, भारत में है। बस इतना ध्यान रखना होगा। अब विश्व का सबसे बड़ा देश, ये तो पता ही होगा, विश्व का सबसे बड़ा देश जो है वो रूस है। नेक्स्ट आते हैं विश्व का सबसे छोटा देश, ये वेटिकन सिटी है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। सबसे छोटा द्वीप, इसमें कोई ट्रिक की जरूरत नहीं है, वेटिकन सिटी जो है सबसे छोटा है, सबसे छोटा, जिसमें 44 हेक्टेयर ही है। नेक्स्ट है विश्व का सर्वाधिक मतदाता वाला देश कौन सा है? ये भारत ही है, जानने की और इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आयोग ये क्वेश्चन देगा भी नहीं आपको। विश्व में सबसे लंबी सीमा रेखा वाला देश कौन सा है, जो जिसकी सीमा जो है सबसे ज्यादा लंबी है, तो कनाडा की है, ध्यान रखिएगा। अमेरिका से ऊपर देखिएगा सबसे नॉर्थ में, वो कहां पे है? कनाडा है। कनाडा जो है सबसे लंबी रेखा वाला देश है, समझ में आ रहा है ना। नेक्स्ट जो है विश्व की सबसे ज्यादा सीमा रेखा वाला देश कौन सा है? जो सबसे लंबी है उसको तो याद रखिएगा कनाडा है। कनाडा अमेरिका और कनाडा का सीमा करता है। लेकिन अगर इसे यह पूछेगा कि विश्व की सबसे ज्यादा सीमा रेखा वाला देश कौन सा है, तो चीन है। कितने देशों के साथ में है? तो तेरह है। यह होगा भी क्योंकि पॉपुलेशन भी बड़ा है चीन की। इस तरीके से बस ट्रिक निकाल के इसको याद कर लीजिए। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा होगा? सहारा है, जो सबको बेसहारा करके छोड़े हुए हैं, ऐसे भी याद रखिएगा। जहां पे क्या है, कुछ भी नहीं है तो सहारा रखिएगा। लेकिन अगर आपसे पूछेगा कि भारत का सबसे बड़ा, भारत का रेगिस्तान कहां पे है, तो आपको उस रेगिस्तान का नाम बताना होगा जो भारत में है। आप कमेंट बॉक्स में जाके कीजिए। एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा तो गोबी मरुस्थल है। गोबी मरुस्थल कहां है? तो ये चाइना में है। तो ध्यान रखिएगा, ये कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, यहां से पूछता क्वेश्चन। तो अगर देखिए सबसे बड़ा रेगिस्तान पूछेगा तो सहारा बताना होगा। भारत का रेगिस्तान जो है, भारत में जो रेगिस्तान है राजस्थान में, उसका क्या नाम है वो कमेंट बॉक्स में आपको बताना होगा। और एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान जो है वो है गोबी मरुस्थल। नेक्स्ट आते हैं विश्व का सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो ये तो पता ही है माउंट एवरेस्ट होगी। विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला ये एंडीज होगी जो कि दक्षिण अमेरिका में है, ये भी पता ही होगा। विश्व का सबसे ऊंचा पठार तो पमीर का पठार, एक ही पठार है जो विश्व का सबसे ऊंचा पठार है वो है पामीर का पठार है। नेक्स्ट आते हैं विश्व का सबसे गर्म प्रदेश, विश्व का सबसे गर्म प्रदेश तो अल्जीरिया लीबिया में है, जो सबसे गर्म प्रदेश है अल्जीरिया। मतलब क्या, वहां जिया नहीं जाता है, ऐसे याद रखने का। क्यों ना जिया जाता है? क्योंकि वहां बहुत गर्मी है। अल्जीरिया जिया नहीं जाता। तो ऐसे करके आप याद रख लीजिएगा। इस वीडियो को दो तीन बार सुनिएगा ना, तो इसके जो ट्रिक है ना, एकदम बेसिक वाली ट्रिक, वो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन है? तो वास्तोक अंटार्कटिका में, ध्यान रखिएगा अंटार्कटिका। अंटार्कटिका विश्व का क्या है? सबसे ठंडा स्थान है, जो <coughs> सॉरी नाम जो है वोस्तोक। नेक्स्ट है विश्व का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो आटाकामा मरुस्थल जो है चिली में है, आटाकामा मरुस्थल विश्व का सबसे शुष्क है, जहां पे क्या है, आटाकामा मरुस्थल है। नेक्स्ट में चलते हैं विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात, तो एंजिल जलप्रपात जो है वो विश्व का सबसे ऊंचा है। मतलब क्या, सबसे ऊंचा मतलब क्या होगा? एंजिल मतलब मंजिल, जो सबसे ऊंचा रहेगा वो कौन रहेगा? मंजिल रहेगा। तो ऐसी तरीके से याद रखना कि जलप्रपात वो कौन सा है, तो एंजिल जलप्रपात है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? तो ग्वायरा जलप्रपात सबसे बड़ा है, ग्वायरा जलप्रपात सबसे बड़ा। अब आप जाके थोड़ा सा मेहनत कीजिए और मेहनत करके आप मैप निकालिए, मैप निकाल के एटलस निकाल के उसमें देखने की कोशिश कीजिए कि ग्वारा जलप्रपात कौन से देश में है, इसको निकालिए और थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिए। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात तो एंजिल मंजिल से याद रखिएगा, और सबसे बड़ा जलप्रपात जब पूछेगा तो ग्वायरा, ध्यान रखिएगा ग्वायरा जलप्रपात है। विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात जो है वो कौन सा है? विश्व का सबसे चौड़ा, सॉरी विश्व, एक सेकेंड, चलिए अब यहां से आपको बता रहा हूं, फिर से देखिए, विश्व का सबसे ऊंचा तो एंजिल याद हो गया, विश्व का सबसे बड़ा तो ग्वायरा, और विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात तो खोन जलप्रपात जो है सबसे चौड़ा है। चौड़ा समझ में आ रहा होगा, बड़ा मतलब वो भी आपको समझ में आ रहा है, ऊंचा मतलब ऊंचा वो भी समझ में आ रहा है, चौड़ा मतलब सबसे चौड़ा। तो एंजिल, ग्वायरा और खोन याद रखिएगा, सबसे ऊंचा, फिर बड़ा और फिर चौड़ा। विश्व का सबसे बड़ा खारे पानी का झील कहां पे है? तो कैस्पियन सागर को कहा जाता है, ये तो पता ही होगा, खारे पानी का झील। विश्व का सबसे ताजा पानी का झील जो है सुपीरियर, मतलब क्या होगा, वो पानी सबसे बेहतरीन होगा, जो बेस्ट होगा, जो सुपीरियर होगा, तो यानी कि ताजा पानी को सुपीरियर पानी माना जाएगा याद करने के लिए। और खारा मतलब क्या होगा, एकदम कैस्पियन जैसा है, एकदम पीने लायक नहीं है, कैस्पियन हटाओ रखने दो, तो याद रखने का है खारे पानी कैस्पियन और ताजे पानी तो सुपीरियर। और जब भी ये देगा तो ये दोनों ऑप्शन आपको दे देगा आयोग, और दोनों में आपको फंस जाइएगा, यानी पीने लायक नहीं, एकदम कैस्पियन है, हटाओ एकदम नहीं, केस है इसमें, केस उस है डाला हुआ नहीं पिएंगे, मतलब क्या खारे पानी है। और ताजा पानी का मतलब क्या हुआ, उसमें क्या है, उसमें सुपीरियर है, तो ध्यान रखिएगा लेक सुपीरियर ताजे पानी का। विश्व का सबसे गहरा झील तो कौन सा होगा? बैकाल। अब देखिए गहरा झील पूछ रहा है, तो गहरा झील अगर पूछेगा तो कैसे? बैताल है, एकदम गहरा है जिसकी अंत ही नहीं, देख के आदमी डर जाए, तो बैताल जैसा, तो ऐसे करके याद रखने का है। तो बैकाल झील है सबसे गहरी झील। नेक्स्ट है विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सा है? टीटी काका। टीटी काका जो है विश्व के सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित होते हैं। टीटी काका, काका जो है सबसे ऊंचे पे हैं, तो इसे याद रखिएगा टीटी काका। विश्व की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो है वो है वोल्गा झील, जो कि कृत्रिम झील विश्व की सबसे बड़ी है, जो कि कृत्रिम और मानव निर्मित दोनों में क्या है अंतर है, डिफरेंस है, और पता ही होगा कृत्रिम मतलब खुद से मनुष्यों के द्वारा बनाया गया, तो सबसे ऊंची जो है वोल्गा झील है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा, ये कहां पे है? पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट है विश्व का बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो महाभारत है। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत है। विश्व का सबसे बड़ा अजायब घर यानी कि American Museum of Natural History, American Museum of Natural History जो है विश्व का सबसे बड़ा अजायब घर है। विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? तो क्रूजर, ध्यान रखिएगा सबसे बड़ा क्रूजर है जो सबसे बड़ा चिड़ियाघर है, और ये कहां पे है? तो दक्षिण अफ्रीका में है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो आस्ट्रिच यानी कि शुतुरमुर्ग को विश्व का सबसे बड़ा पक्षी माना जाता है आस्ट्रिच। विश्व का सबसे छोटा पक्षी हेमिंग बर्ड, याद ही होगा बड़ा शुतुरमुर्ग और छोटा हेमिंग बर्ड। नेक्स्ट है विश्व की सबसे बड़ा स्तनधारी यानी कि नील वेल, मतलब क्या वेल जो है सबसे बड़ा स्तनधारी, मतलब क्या है जो दूध पिलाता बच्चों को। नेक्स्ट जो है विश्व का सबसे बड़ा सबसे विशाल मंदिर कौन सा है? तो अंकोर वाट का मंदिर है। अब मुझे आप कमेंट जाके बताइए कि अंकोर वाट का मंदिर कहां है, कौन से देश में है। विश्व का सबसे बड़ा विशाल मंदिर है और हमेशा यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। विश्व में महात्मा बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा जो है उलोन बटोर मंगोलिया, मंगोलिया में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है विश्व की सबसे ऊंची मीनार जो है वो कौन सी है? कुतुब मीनार, ध्यान रखिएगा विश्व की सबसे ऊंची मीनार ये है। विश्व का सबसे बड़ा घंटाघर कहां है? तो the Great Wall of Moscow, Moscow में सबसे बड़ा घंटाघर है जिसका नाम है the Great Wall of Moscow. विश्व की सबसे बड़ी मूर्ति स्टैचू ऑफ लिबर्टी, विश्व की सबसे जो है बड़ी मूर्ति मानी जाती है, हालांकि अब जो है वो भारत में सरदार पटेल की मूर्ति हो गई है। विश्व की सबसे बड़ा हिंदू मंदिर परिसर तो अक्षरधाम मंदिर दिल्ली में है, जो कि सबसे बड़ा हिंदू मंदिर परिसर माना जाता है। नेक्स्ट है विश्व की सबसे बड़ी मस्जिद जो है वो कौन सी है? तो जामा मस्जिद, ये भी दिल्ली में ही है। विश्व की सबसे ऊंची मस्जिद जो है सुल्तान हसन मस्जिद काहिरा यानी अफ्रीका में है, यानी कि विश्व की सबसे ऊंची मस्जिद सुल्तान हसन मस्जिद कहां पे है? तो काहिरा में है।
विश्व का सबसे बड़ा चर्च तो वोल्सिका, ध्यान रखिएगा, सॉरी वेसिलिका, वेसिलिका जो है विश्व का सबसे बड़ा चर्च है और ये कहां पे है? तो वेटिकन सिटी में है, ध्यान रखिएगा वेटिकन सिटी में है। विश्व का सबसे लंबी railway line trans Siberian line rail railway line जो है वो सबसे लंबी है। विश्व की सबसे लंबी रेलवे सुरंग जो है वो है सीकन रेलवे सुरंग जापान का। नेक्स्ट है विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म जो है वो कौन सा है? तो खड़गपुर पश्चिम बंगाल 833 है, लेकिन अब इसका रिकॉर्ड तोड़ के गोरखपुर हो गया है, तो ध्यान रखना थोड़ा सा। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जो है वो कौन है? ग्रांड सेंट्रल टर्मिनल न्यूयॉर्क में, जो सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। विश्व का सबसे व्यस्तम हवाई अड्डा कौन है? तो शिकागो इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो सबसे व्यस्तम है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा तो किंग खालिदा हवाई अड्डा रियाद सऊदी अरब में है, सबसे बड़ा हवाई अड्डा है। विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह जो है वो न्यूयॉर्क में है। विश्व का सबसे लंबा बांध जो है हीराकुंड बांध उड़ीसा में, हिंदुस्तान का है, यानी भारत में है। विश्व का सबसे लंबा बांध हीराकुंड। विश्व का सबसे ऊंचा बांध जो है वो कौन सा है? रेगुनस्की तजाकिस्तान में है, ध्यान रखिएगा। विश्व का जो सबसे ऊंचा बांध है वो कौन सा है? तो रेगुनस्की। विश्व की सबसे ऊंची सड़क जो है लेह मनाली मार्ग वाला जो रास्ता है वो सबसे ऊंची रास्ता माना जाता है। विश्व का सबसे बड़ा सड़क पुल जो है वो महात्मा गांधी सेतु जो कि पटना में है। अब जो है ये असम वाला जो पुल बना है उसका नाम हो गया है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा राजमार्ग ट्रांस कैनेडियन, विश्व का सबसे बड़ा राजमार्ग ट्रांस कैनेडियन है। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी तो माउंट कोटोपेक्सी, ध्यान रखिएगा ओक्टोपेक्सी, याद रखिएगा विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी जो है माउंट कोटोपैक्सी। अब मुझे कमेंट करके बताइए कि ओक्टोपैक्सी जो है ज्वालामुखी सबसे बड़ा ये कहां पे है। विश्व का सबसे अधिक कर्मचारियों वाला विभाग जो है भारतीय रेलवे का विभाग जो है विश्व का सबसे अधिक कर्मचारियों वाला विभाग माना जाता है। विश्व की सबसे ऊंची क्रिकेट मैदान जो है वो है चैल हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकालय कांग्रेस पुस्तकालय लंदन में है, जो कि सबसे बड़ा पुस्तकालय माना जाता है। विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में है, दोनों लंदन में है। बड़ा पुस्तकालय वो भी लंदन आपको बताना होगा, कांग्रेस पुस्तकालय लंदन, और विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय वो भी ब्रिटिश संग्रहालय जो है लंदन में है। विश्व की सबसे बड़ी कार्यालयी इमारत तो पेंटागन यूएसए में है, जिसको उड़ा दिया गया था 2001 में। तो चलिए यही थी विश्व की जहां से हमेशा और हर बार आयोग क्वेश्चन पूछता है। यह अलग बात है कि आप हर बार गलत करके आते हैं, लेकिन इसको जितना ज्यादा बार हो सके ना आप सुनने की कोशिश कीजिए। जो भी मिसलेनियस प्रॉब्लम है 5 से 7 यहीं से क्वेश्चन निकल के जाते हैं। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो हमें जरूर बताइएगा और हो सके तो इस वीडियो को आगे भी शेयर कर दीजिए। थैंक यू, नमस्कार।